नर्सकार सर मेरा नाम राजु है मैं भी रेंट पे एक ओफिस ले हूँ 8000 पर मंत पे तो बहुत सारे रिलेटिस मुझे ग्यान दे रहे हैं कि यह खरीद लो रेंट पे क्यों लेना है तो मैंने उनको समझाया कि 18,00,00 रुपिया इसका कौश्ट है जिसका मैं रेंट 8000 पर मंत दे रहा हूँ तो मैंने उनको समझाया कि मैं बैंक के तरह सोचता हूँ जैसे बैंक सारे ब्रांच रेंट पे हैं तो मैं भी अपना ओपिस रेंट पे ही चलाऊंगा जीवन बर तो मैं आपको एक कैलकुलेशन दिखाता हूँ कि 15 साल के लिए मैं रेंट देता रहूँ और यह 18 लाग रुप्य मैं SBI बैलेंस पंड में या SBI ब्लू चिप में इंवेस्ट करके छोड़ दूँ और मात्र 10 परतिसात का रिटन कैलकुलेट करूं आने वाले 15 साल में तो टोटल HWP के तहत आठ जर्बे पर मंत मैं टोटल ले लूँगा 14,40 जर्विया और बाद में बै परतिसात का रिटन डेलिवर करें 20 साल में तो टोटल हम पैसा विड्रॉ करेंगे 19,20 जर्व और बाद में बैलेंस वर्थ भी बचेगा 70 लाग यही कल्कुलेशन अगर 25 साल के लिए देखा जाए 10 परतिसात के रेट से तो टोटल रेंट में विड्रा करूंगा मुचल परतिस लाग और बाद में बैलेंस वर्थ बचेगा यही चोटा-चोटा कैल्कुलेशन बैंक को आता है इसलिए बैंक पूरे देश में अपना ब्रांच रेंट पे खोला है जबकि वह अपना पैसा फैनेंसियल मार्केट में इंवेस्टेट हैं और हम साधारें इंवेस्ट तो मैं आपको बताऊंगा कि SBI मुचल पंडिंग में कहां पैसा आपको इंवेस्ट करना चाहिए ताकि लंबे समय में आप फैनेंसियल को पा सकते हैं आपको इस तरह का चोटा-चोटा कैल्कुलेशन जानना है तो मेरे नमबर 9929-641265 पर मुझे वाटसब कर सकते हैं या फ